Hello everyone, welcome back to अपनी परिक्षा, मेरा नाम है दिशा and guys इस वीडियो में मैं आप लगो के साथ नवोद्य विध्याले समीती की तरफ से जो 1915 vacancies निकाली गई है, 2022 की bumper vacancies में से एक vacancy जिसके अंदर आपकी stenographer की vacancy, LDC की vacancy, MTS की vacancy निकाली गई है, उसके बारे में डिसकस करने वाली ह हम age limit qualifications का paper होने वाला है, application fees क्या है, syllabus क्या है, exam pattern क्या है, हर एक चीज़ पर discuss करेंगे एक ही वीडियो में, I promise कि ये वीडियो बहुत fruitful रहेगी, इसको पूरा देखेगा, क्योंकि आधा अधूरा ग्यान लेके ना जाए, और मैं आपको strongly suggest करूंगी कि इस vacancy के लिए आप की है और बहुत fast procedure है इसका, आपको कई गुना जो अगर आप SSC में time invest कर रहे है और आपको लगता है कि नहीं वहाँ पे age limit की वजह से आपका barrier आ सकता है, तो ये vacancy आपके लिए ही है, NBS है नवोदे विध्याले समिती, जिसने different different non teaching post के उपर vacancies अपनी निकाली है, total vacancies 1915 है, जिसमें से काफी ज्यादा vacancies आपके काम की होने वाली है, तो फटा फट से subscribe कर देना, वीडियो को like कर देना और share ज्यादा से ज्यादा करना और इसकी complete PDF मेरे telegram group पे available है, ठीक है newspaper cutting से लेगे कैसे आप लिगों को सब कुछ मिलेगा, सब कुछ telegram पे available है, link description में है, जाके वहा यह बारा तारिक से शुरू हो चुकी है, मतलब आज आपकी मकर सक्रांत है, happy मकर सक्रांत to everyone, ठीक है, और last date है आप लोगों की यहाँ पे 10 फरवरी, fees की भी last date 10 फरवरी रखी गई है, और examination 9 से लेके 11 मार्च तक होने वाला है, आपके stenographer की vacancy, MTS की vacancy, सारी vacancy के लिए मैं ख असिस्टेंट कमिशनर के लिए 1500 फीस है, नर्स के लिए 1200 है, यह हमारे काम की नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ जो बच्चे है, वो maximum बच्चे जो है, वो LDC वाले है, वो UDC वाले है, वो stenographer वाले है, उनको उस vacancy से जादा मतलब होने वाला है, बट still मैंने इंकॉर्परेट कर अपलाई कैसे करना है, पहले मैं आपको अभी eligibility बताऊंगी, फिर आपको क्या करना है कि इस site पे जाना है, यहाँ पे आपको form मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आपको fill करना है, required documents जालने है, fees को pay कर दो, और अपना application form जो है, उसको print कर लेना याद से, अब हम discuss करेंगे कि कह कहां पे कितनी vacancies निकाली गई है, ध्यान रखिएगा, pen copy ले लिजिए, note down करते रहिएगा, जो important होगी वो मैं highlight कर दूँगी, 5 vacancy है, इसमें admin में 5 vacancy है, important is stenographer में 22 vacancy है, ठीके, उसके बाद यहाँ पे यह भी लिखा हुआ है कि आपको qualification कितनी चाहिए और age limit क्या है, मैंने ह हर एक चीज को हर एक जगह पे incorporate कर दिया है, अगर आप stenographer के लिए भरना चाहते हो, आपने 12 पास कर रही हो, आपको stenography आती हो, और 18 से 27 साल तक के उमर में आप हो, तो आप लोग जो है, वो form भर सकते हो, computer operator के लिए भरना चाहते हो, graduation कर रही हो, और आप लोगों को typing आती हो, ठीक है और diploma हो computer का, junior secretary assistant के लिए भरना चाहते हो, 18 से 27 जो है यहाँ पे age limit है, और 12 पास कर रही हो, और typing आती हो, उसके बाद अगर आप लोग एक और vacancy है, जबर दस्त vacancy है यहाँ पे junior secretary assistant, अगर आप इसके लिए भरना चाहते हो, 622 vacancies है, कम नहीं होती है दोस्तों, और भी pass कर रही हो, और typing आती हो, 18 से 27 तक आपकी age limit है, यूर category के हिसाब से, simple, अगर आप MTS के लिए भरना चाहते हो, normally आपने 10th pass कर रही हो, ठीक है, 18 से 30 आपकी age limit है यहाँ पे, और 23 vacancy यहाँ पे out है, mess helper के लिए आप नहीं eligible होंगे maximum लोग, क्योंकि यहाँ पे 10 year का experience भी चा आते हो, 142 vacancy जिनोंने out कर रही है, आपने 10th pass कर रही हो, डिपलोमा हो लाब के अंदर, अगर वो नहीं है, तो 12 अगर साइन्स से कर रही है, वो भी चलेगा, 18 से 30 आप लोगों की age limit यहाँ पे मांगी गई है, बहुत simple procedure है, ठीक है, अगर आप लोग interested होगे, तो definitely stenographer के और third आप होगे यहाँ पे junior secretary assistant के लिए, पर form भरना चाहते हो, 1000 रुपे का form है, अब आपका paper कहा होगा, तो all over India आपका paper यह रखा जाएगा, 9 से 11 मार्च तक आप लोगों का paper conduct कर वा लिया जाएगा, अब बात करते हैं कि क्या coronavirus से इसके paper पे को impact पढ़ने वाला है, गाइस अगर हम peak की बात करें, वो january की last में peak आएगी, point number one, फर्वारी की last तक यह peak जो है, बिल्कुल slow हो जाएगी, ठीक है, so आप लोगों कि मार्च में इससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, मार्च में इससे कोई फरक नहीं पढ़ेगा, paper on time होगा, और skill test और typing test के लिए maximum to maximum आपको वहाँ पर typing test और skill test अपना perform करना पड़ेगा, बट मैं बोलूंगी कि अगर आप लोगों को age limit का कोई issue हो रहा है, जरूर इस form के लिए भरे, बिकॉस यह बहुत अच्छे forms है, और इसका selection procedure बहुत fast है, अगर मैं आपके साथ discuss करूं, तो यहाँ पर stenographer के लिए खतरना limit नहीं है, ESIC में time limit है, लेकिन हो भी काफी अच्छी vacancy है, यहाँ पर GK आएगा, current affairs 30 number का, और computer के बारे में कुछ knowledge आएगी, वो आएगा 30 number का, यहाँ पर reasoning और mathematics हाई ही नहीं, अब बताओ क्या चाहिए, अगर आप English की speed से कर रहे हो, तो आपको 80 word per minute चाहिए, और 40 की speed चाह स्लेबस है, exam pattern है, आप देख सकते हो, junior secretary assistant के लिए भी आपका reasoning आएगा, quants आएगा, GK आएगा, और English भी आएगा, Hindi भी आएगा, और computer भी आएगा, DSSB की तरह ही है, लेकिन इसमें computer को add कर दिया गया है, उसके बाद सेम आपका JNV काडर के लिए भी सेम स्लेबस है, 130 number का paper ह होगा, धाई घंटे मिलेंगे paper करने के लिए, कोई ऐसा नहीं है कि हिंदी के लिए इतनी limited paper को करने की English के लिए बेंदास paper को SSE की तरह, ठीक है, उसके बाद lab attendant के लिए भी आप लोग अपना syllabus देख सकते हो, ठीक है, और उसके बाद multitasking, मतलब MTS के लिए भी same steno वाला syllabus यहा पर 22 vacancy भी है, ज्यादा लोग फिल नहीं करेंगे यह form, ठीक है, maximum लोगों को नहीं पता होता, वो SSC में अंडल जाए, कुछ लोग ESIC भरेंगे, बहाँ पर ESIC में 165 vacancies है, stenographer के लिए, उसके form भी कल से out हो जाएंगे, और इसके form हो चुके हैं out, तो आप लोग जरूर इन forms को भरिए, stenographer और junior secretary assistant वालों को strong suggestion है, आप लोग जरूर यह form भरें, क्योंकि यह vacancy बहुत सालों में एक बार आती है, और अच्छी आती है, फड़ा फड़ से process हो जाता है, और job भी बहुत सही तरीके से आप लोगों को मिल जाती है, पैन लेवल पे पेपर होगा, age limit बता दी, क कैसे qualifications है, वो बता दी, किस vacancy के लिए, किस post के लिए कितनी vacancies अलोट कर रखी है, मैंने वो बता दिया, आने वाले टाइम में detailed slavers बताऊंगी, previous year paper लेकर आऊंगी, demo papers करवाऊंगी, previous year paper मिलेंगे तो करवाऊंगी, full tooth स्यारी हम मिलके करेंगे, और steno वाले बर जरूर भरना इस वीडियो को अच्छा लगेगा मुझे भी, सब्सक्राइब कर देना फटा फट से और शेर कर देना, शेर नहीं करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा, शेर कर देना बस, टेलिग्राम ग्रूप पे जोईन हो जाना, PDF के लिए, मिलते आने वाली वीडियो में, अपना ध्य सान रखे, खूश रहे, टेक केर